धनु राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, सब्र का फल मिलने वाला है आपको। भगवान के घर देर है मगर अंधेर नहीं है। कल से आप सभी के जीवन में जो होने वाला है आपको अपने कानों पर है कि नहीं होगा। जी हां दोस्तों, गाड़ी, बंगला, पैसा, प्यार सब कुछ मिलने वाला है। आपकी कर इच्छाएं पूरी होने वाली है। अब आप दिल थाम कर बैठिए और आज के इस वीडियो को अंत तक देखकर ही कह जाना है। यदि इसे नजरअंदाज कर दोगे तो आप भगवान का दिए हुए इस मौके को ठुकरा रहे हो। इस बात को ध्यान में रखना, क्योंकि यदि यह वीडियो आप सभी के जीवन में आया है तो इसमें कहीं ना कहीं ये चार देवी देवताओं का ही आशीर्वाद है। ये चार देवी आपको कुछ देना चाहती है और इसीलिए यह वीडियो एक संदेश के रूप में आपकी समक्ष आया है। दोस्तों, इस अंत तक देख लोगे तो आप सभी को वह चीज पता चल जाएगा कि आखिर कल से आप शिव के जीवन में क्या होने वाला है, कौन सा चीज है देवी आपको देने वाली है और कौन से चार सपना आपको सच होने वाले। दोस्तों, सारी जानकारी वीडियो में विस्तार से बताएंगे, बस आप वीडियो को अंत तक ध्यान से देखना। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी की सच्चे भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो कोई प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी का आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपकी पूरे परिवार को प्राप्त होगा। आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, जो आज के इस वीडियो को देखेगा अंत तक वह हमारा मन हो जाएगा और जो इसे नजरअंदाज कर देगा, इस वीडियो को अनदेखा करने वाला बहुत ही पछताएगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, उसे पता ही नहीं चलेगा कि उसके घर में यह चार बड़ी शक्तियों का वास है और वह ऐसी ऐसी बड़ी गलतियां करता है, बुरा परिणाम भुगतना पड़ेगा। दो प्यारे दोस्तों, आज की यह जानकारी पाकर धन्य हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, यह आपको कैसे पता चले कि इन शक्तियों का वास आपके घर में है, इसके बारे में हम आपको बहुत ही विस्तार से बताएंगे, जिसे देखकर आप वास्तव में समझ जाएंगे। आपको भी यह एहसास होगा इन शक्तियों का आपके घर में होने का। यह आपके सामने प्रकट भी होते हैं, लेकिन आप अनदेखा कर देते हैं। तो प्यारे दोस्तों, इन शक्तियों का चमत्कार दिखाई देगा, जिसे देखकर खुशियों से झूम उठेंगे। यूं कहें तो खुशी से आंखों में आंसू आ जाएंगे। प्यारे दोस्तों, यह जो शक्तियों का वास आपके घर में है, यह आपके और आपके परिवार के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। प्यारे दोस्तों, आप सभी को जानकारी के लिए बता दें कि आप जो चाहते थे वह यह शक्तियां आपको देने वाली हैं। प्यारे दोस्तों, अब आप अपने जीवन को पूर्ण रूप से बदलता हुआ देखेंगे। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें किन शक्तियों की कृपा से आप एक ऐसी बड़ी खुशखबरी को प्राप्त करने वाले हैं जो खुशखबरी आपके जीवन से पूरी तरह से जुड़ी हुई होगी। प्यारे दोस्तों, अपने कई सारे ऐसे कार्य किए हैं जिनमें आपको फल शून्य के समान ही प्राप्त हुए हैं। आप कुछ ज्यादा मिला ही नहीं और कई बार आपका मन उदास हो गया। अपने बार बार ईश्वर से यही कहा है कि है भगवान, आप तो सबकी सुनते हैं, लेकिन मेरी क्यों नहीं सुनते हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, आज हम आपको बताना चाहेंगे कि अब आपके श्रेष्ठ कर्मों का अब आपके हिसाब मिलेगा। ब्रह्मांड की शक्तियों ने आपके कर्मों को देखकर आपको फल देने के लिए आदेश कर दिया है। जी हां प्यारे दोस्तों, जो शक्तियां आपके घरों में रह रही हैं, प्यारे दोस्तों ने आप सभी को जानकारी के लिए बता दें कि जल्द ही आपकी एक बड़ी इच्छा पूरी होने वाली है और वह इच्छा आपकी ऐसी होगी, वह इच्छा आपका पूरा जीवन ही बदल देगा। प्यारे दोस्तों, इसके पीछे का मुख्य कारण है कि अपने हाल ही में किसी की सहायता की थी और अब आपको उसे सहायता के बदले आपका फल प्राप्त हो रहा है। प्यारे दोस्तों, यही कारण है कि इन शक्तियों ने आपके मनोकामनाओं को पूरा करने का निर्णय ले लिया है। प्यारे दोस्तों, 24 घंटे के अंदर जो आपकी इच्छा पूरी होगी वह आपकी शुरुआत होने वाली है। आने वाले दिनों में अन्य खुशखबरी अभी आपको मिलने बाकी है। प्यारे दोस्तों, अब तक आपको जो भी मिला है वह सब कुछ ईश्वर के मर्जी से मिला है, तो उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में 3 बार धन्यवाद जरूर करना चाहिए। प्यारे दोस्तों, वीडियो को, को अवश्य लाइक करें। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, यह जो चार शक्तियों का वास आपके घर में है वह आपसे बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हो गए हैं। आपको मालूम ही नहीं है कि आगे आपको क्या प्राप्त होने वाला है, जिसका जिक्र आने वाले वीडियो में भी किया जाएगा। प्यारे दोस्तों, इन शक्तियों की दया आपके ऊपर इस प्रकार से बरस रही है, ग्रह भी अपनी दशा बदलने लगे हैं। प्यारे दोस्तों, पिछले कुछ माह से आपको कुछ तनाव की स्थिति से गुजर रहे हैं। आपके हाथों में कई सारे लाभ के मौके आए हैं, लेकिन वह भी आपके हाथों से फिसलती ही जा रहे थे। आपने सब कुछ सही करते करते भी सब कुछ गलत हो रहा है। प्यारे दोस्तों, ग्रहों की कुछ विपरीत स्थिति थी, उनमें आपको बहुत ही दुख मिला है, किंतु आज से आपका समय बाद ही शुभ शुरू होने वाला है। प्यारे दोस्तों, इन शक्तियों का किरण सीधा आपके और आपके पूरे परिवार पर पड़ने वाला है। एक नया और दिव्य द्वारा आपके लिए खुलने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अब आपके मन की बात ईश्वर ने सुन लिया है। प्यारे दोस्तों, यह जो शक्तियां आपके घर में रह रही हैं वह आपके आंसुओं से परिचित हो गई है। प्यारे दोस्तों, अपने अंधेरी रातों में बहुत ही आंसू बहा है। आपका दर्द को ईश्वर ने देख लिया है। जो दर्द आपके सीने में अपने छुपाए बैठे हैं वह यह शक्तियां जान चुकी हैं, जिस दर्द को आप किसी से भी साझा नहीं करते हैं। प्यारे दोस्तों, वास्तव में आप कैसे हैं यह कोई नहीं जानता है। सभी आपका बाहरी स्वरूप देखते हैं, पर आपके अंदर एक बालक छुपा है जो हंसना चाहता है, जो खुलकर जीना चाहता है। प्यारे दोस्तों, आप एक ऐसे इंसान हैं जो अपने परिवार के कई सारे जिम्मेदारियां के तले दबे हुए हैं। प्यारे दोस्तों, आप वह हैं जो समय से पहले या बहुत बड़े हो गए हैं। यूं कहे तो दुनिया का कई सारा ज्ञान आपको प्राप्त हुआ है। प्यारे दोस्तों, यदि यह बातें सच है तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय जरूर दें। प्यारे दोस्तों, क्या आपने अपने दर्द को सदैव अकेले नहीं सहा है? प्यारे दोस्तों, यदि यह बातें सच है तो कमेंट में हां जरूर लिखें। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, जो आपके पिछले जीवन काल में जिसने दुख दिया था, अब उन्हें अपने बुरे कर्मों का भारी कीमत चुकाना पड़ रहा है। भले हुए अपने मुख से कुछ ना कहे, लेकिन उनका कर्म उनका साथ कभी नहीं छोड़ेगा। प्यारे दोस्तों, आपके परिवार के लिए रचा गया कोई भी षड्यंत्र आपके दुश्मनों का अब तक कोई सफल नहीं हुआ है। जी हां प्यारे दोस्तों, क्योंकि यह शक्तियां आपके और आपके पूरे परिवार की सदा ही रक्षा करती हैं। प्यारे दोस्तों, इस वर्ष का जो भी दुखी होने का समय था, अब वह 24 घंटे के बाद खत्म होने वाला है। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि एक नई वर्ष की शुरुआत अब होने वाली है। आपकी जिंदगी का अब से एक नया समय होने वाला है। प्यारे दोस्तों, खुशियां, सफलता, प्रेम बांटने की शुरुआत अब से होने वाली है। अब आप जिस भी कार्य को पूरी इच्छा के साथ करेंगे तो उसमें प्यारे दोस्तों आपको सफलता अवश्य मिलेगी, क्योंकि यह शक्तियां अब आप आपके जीवन में बहुत ही बड़ा चमत्कार दिखाएंगे। प्यारे दोस्तों, आप अपनी बुद्धि और विवेक का इस्तेमाल करते हुए अपनी उससे इच्छा को चयन करें जिनमें आपको लंबे समय तक खुशियां प्राप्त हों। यदि आप भी चाहते हैं कि अब आपकी इच्छा पूरी हो तो बस अब आप यह दो गलती बिल्कुल ना करें। इस इसके बारे में अब आपको बताने वाले हैं और साथ ही आपको यह भी बताने जा रहे हैं आपको कैसे पता चले कि इन चार शक्तियों का वास आपके घर में है। दो प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी मां काली के मां भवानी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को प्यारा सा एक लाइक जरूर करें। साथ ही कमेंट बॉक्स में सच्चे हृदय भावना के साथ जय मां काली जय मां भवानी जरूर लिखिए। प्यारे दोस्तों, मां काली मां भवानी की कृपा सदा ही आपके और आपके पूरे परिवार पर बना रहेगा, तो आप जरूर लिखिए। तो प्यारे दोस्तों, आप सभी को जानकारी के लिए बता दा कि देखिए प्यारे दोस्तों, यह जो चार शक्तियों का वास आपके घर में है वह आपके सामने तो आते जाते हैं, लेकिन आप इन्हें समझ नहीं पाते हैं। तो प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें, इन चारों शक्तियों में से पहले जो शक्ति है वह है प्यारे दोस्तों महाकाल का कृपा।
प्यारे दोस्तों, आपके घर पर महाकाल की कृपा बनी है, उनका आशीर्वाद आपके घर परिवार पर है, क्योंकि आपके दुश्मन आपके साथ बहुत ही बुरा करना चाहते हैं, लेकिन उनका कोई भी छल, उनका कोई भी षड्यंत्र सफल नहीं हुआ है। आज तक आपको बता बता दें कि आपका दुश्मन आपके और आपके परिवार के जान के पीछे भी पड़ा है, वह आपको देखा ही नहीं सकता है, इसलिए वह कई सारे ऐसे ऐसे कार्य करता रहता है जिससे आपका पूरा परिवार इस दुनिया से समाप्त हो जाए। लेकिन वास्तव में देखें कि आप अपने दुश्मन से ज्यादा खुश हैं अपने जीवन में, और आपका दुश्मन इसके विपरीत बहुत ही ज्यादा परेशान रहता है, इसके चेहरे की खुशियां ही गायब रहती हैं। प्यारे दोस्तों, आपके दुश्मन के द्वारा आपके ऊपर यदि तांत्रिक क्रियाएं भी की जाती हैं तो उनका मकसद यही है कि उसे व्यक्ति को इस धरती से ही खत्म कर दिया जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाता है, क्योंकि आपके ऊपर महाकाल का आशीर्वाद बना है और यह महाकाल की कृपा आपको एक कुत्ते के रूप में भी नजर आती है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपके घर के आसपास यदि कुत्ते घूमते हैं तो इसका सीधा अर्थ है कि प्यारे दोस्तों, महाकाल आपसे बहुत खुश है और आपके घर में वास करते हैं। प्यारे दोस्तों, दूसरा जो देवता देवी आपके घर पर रहते हैं वह है प्यारे दोस्तों माता लक्ष्मी और माता अन्नपूर्णा। प्यारे दोस्तों, यदि आपके घर में जहां पर देवी देवताओं का आपने स्थान दिया है वहां पर यदि छिपकली नजर आती है या फिर रसोई घर में काली चींटियां नजर आती हैं तो प्यारे दोस्तों, इसका मतलब है कि माता लक्ष्मी और मां अन्नपूर्णा कभी भी आपको भूख पेट नहीं सोने देगी। आपके जीवन में कभी भी पैसों की बहुत ही बड़ी जरूरत यदि आपके सामने आएगी तो उसे समय आप कहीं ना कहीं से कुछ पैसों का इंतजाम कर लेते हैं, क्योंकि आपके ऊपर माता लक्ष्मी और मां अन्नपूर्णा सदा ही अपनी कृपा बनाए रखती हैं, आपके घरों में ही वास करती हैं। प्यारे दोस्तों, तीसरी जो शक्ति आपके घर में वश करती है वह मां संतोषी। जी हां प्यारे दोस्तों, आपके घर में मां संतोषी का वास है, क्योंकि आपके घर के लोगों का स्वभाव बहुत ही शांत है। कोई भी किसी के साथ बुरा करने की नहीं सोचते हैं। आपका परिवार आपके और आपके परिवार के स्वभाव से ही समाज में जाना जाता है। आपके घर परिवार के लोग लालची नहीं हैं, उन्हें जो भी मिलता है वह सुकून से प्राप्त करते हैं और संतुष्ट रहते हैं, क्योंकि आपके घर पर मां संतोषी का वास है। प्यारे दोस्तों, चौथी जो शक्ति आपके घर में वास करती है वह है प्यारे दोस्तों महाबली बजरंग बली की शक्ति। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, यदि आपके घर पर बंदर आते हैं या फिर आपके घर के आसपास बजरंग बली हनुमान जी का मंदिर है तो इसका मतलब यही है कि बजरंग बली हनुमान आपसे सदा ही खुश रहते हैं और आप पर अपनी कृपा बनाए रहते हैं। संकट आपके हनुमान जी ही खत्म करते हैं, बस कोशिश आप करते हैं।
प्यारे दोस्तों, इन देवी देवताओं माता रानी के वास आपके घर में रहते हैं। प्यारे दोस्तों, अब आपको जो गलती नहीं करनी है वह है प्यारे दोस्तों, जाने अनजाने में अपने घर के दरवाजे पर आए किसी भी प्रकार के जीव जंतु या किसी भी व्यक्ति को और सम्मानित ना करें। फिर चाहे वह भिखारी आए या कोई भी, आप उन्हें जरूर कुछ खिला खिलाकर ही भेजें। प्यारे दोस्तों, क्योंकि कोई भी जीव जंतु या कोई भी व्यक्ति यूं ही किसी के दरवाजे नहीं आता है, उन्हें स्वयं ईश्वर ने भेजा होता है और यही सब कर्म आपके आपको फल देते हैं। भले ही आपको फल मिलने में देरी होती है, लेकिन मिलने जरूर है। प्यारे दोस्तों, आपकी खुशियों के दिन फिर से लौट आ रहे हैं। प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में बहुत बड़े-बड़े खुशियां आपको नए साल के पहले से ही मिलने शुरू हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, अब दुनिया आपको देखकर जल जाएगी, क्योंकि आपके ऊपर इन शक्तियों का आशीर्वाद है। अब आप बहुत ही आगे जाने वाले हैं। भले ही यह साल आपका उतना अच्छा ना रहा हो जितना आपने सोचा था, लेकिन अब बहुत ही बड़ा बवाल आपके जीवन में अब होगा। अब आपके दुश्मन भी आपको परेशान नहीं कर पाए आगे। अब तक तो आपका दुश्मन आपको छोटा और खुद को बड़ा समझ रहा था, लेकिन अब यह गलत फहमियां उसकी खत्म हो जाएंगी। आपका घर परिवार आप खुशियों से झूमता नजर आएगा। प्यारे दोस्तों, आइए उसे के साथ जानते हैं कि अब आपका जीवन कैसा चलने वाला है। यह समय फायदे का है और आज आपका कोई रुका कार्य पूर्ण हो सकता है। आज आपको संतान के करियर को लेकर थोड़ी सी भाग दौड़ करनी पड़ सकती है। परिजनों और मित्रों के साथ शाम का समय अच्छा कटेगा। शाम को ग्रहों का संयोग आपके लिए शुभ होगा और कार्य पूर्ण होंगे। आपके संबंधों से आपको लाभ होगा। जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। यह समय सुख शांति से बीतेगा और आपके प्रयास सफल होंगे। शासन और सत्ता से आपको पूरा सहयोग मिलेगा। आज आपको किसी के साथ पार्टनरशिप में बिजनेस करने में भी लाभ होगा और आपकी रुकी योजनाएं पूर्ण होंगी। नए अनुबंधों से आपको लाभ होगा और कोई नया बिजनेस टेक ओवर करने के बारे में सोच सकते हैं। रात में कुछ अनचाहे लोगों से मुलाकात हो सकती है। मन खराब हो सकता है। आर्थिक मामलों में सतर्क रहने की आवश्यकता है। कोई वस्तु चोरी हो सकती है या फिर आपका कोई नुकसान हो सकता है। किसी से झगड़ा विवाद हो सकता है। यूं तो आपका यह जो समय है वे आपके लिए ठीक ठाक रहने वाला है, बशर्ते आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। हो सकता है कि आपकी कहीं कोई बात किसी को बुरी लग जाए तो आप बिना मांगे किसी को सलाह ना, बिना मांगे किसी से कोई बात भी ना कहे। जी हां प्यारे दोस्तों, नहीं तो इसके लिए बजट आपको तनाव होगा। प्यारे दोस्तों, आप जितना अपने घर परिवार वालों के साथ समय बिता सकते हैं उतना अवश्य देता है। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आप किसी भी प्रकार के लड़ाई झगड़े से दूर रहे, अन्यथा आपको किसी बात को लेकर समस्या हो सकती है। खास करके दोस्त तो अपने मित्रों के चक्कर में आकर किसी भी व्यक्ति से दुश्मनी नमूने यूं कहे तो किसी से वाद विवाद ना करें। आपसी मैटर है, आपको उन्हें संभाल लेनी चाहिए। प्यारे दोस्तों, ये जो समय है, इस समय आप व्यापार करते हैं तो व्यापार में थोड़ा श्रद्धा नहीं बनाकर रखना होगा, क्योंकि संभव है कि आपका व्यापार ने किसी व्यक्ति के कहीं सुनी बातों में आकर किए गए कार्यों की वजह से आपका घाटा हो या फिर आपको किसी प्रकार का कोई नुकसान हो, इसलिए आप थोड़ा सतर्कता के साथ रहे। यदि आप कोई नया शायद शुरू करना चाहते हैं तो आप दिल खोल कर करें, बेझिझक करें, क्योंकि आप उनमें अच्छी कामयाबी हासिल होगी। प्यारे दोस्तों, यह समय है किसी कार्य को बहुत ही अधिक समय तक करने से आपको कुछ थकावट हो सकती है। आपकी रुचि इस दौरान धर्म कर्म के कारण में बड़ी छड़ी रहेगी, जिसकी वजह से आपका मन भी काफी हद तक शांत रहेगा। इस समय आपके घर से दूर रह रहे किसी करीबी या पहिया जंग के द्वारा कुछ तनाव देने वाला समय चार आपको मिल सकता है। और आपको बता दें, वैसे तो इस समय पारिवारिक जीवन में शुभकामनाओं में वृद्धि होगी, जिसके कारण आप बहुत खुश भी रहेंगे। यदि आपके घर परिवार का कोई सदस्य घर से दूर रहकर नौकरी करता है या पढ़ाई करता है तो आप आपको उनकी याद सता सकती हैं, तो आप उनके घर वापस आ सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यदि अचानक इस समय आपको किसी यात्रा पर जाना पड़े तो यात्रा आपके लिए बहुत ही मंगलकारी साबित होगी। बस आपको अपने सभी कीमती वस्तुओं का बहुत ही ज्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आपको कोई महंगा सामान चोरी हो सकता है। यदि आप छोटी दूरी की यात्रा पर जाएं, तब अपने वस्त्रों का विशेष ध्यान दें। इस दौरान आपको अपने घर के बुजुर्गों का भी सम्मान करना होगा, उनकी बातों पर आपको विशेष ध्यान देना होगा। जी हां प्यारे दोस्तों, और जो लोग नौकरी करते हैं उनके पद में उन्नति हो सकती है। प्यारे दोस्तों, यदि आप बैंक से पैसा निकालने का सोच रहे हैं, कोई बड़ा निकालने की योजना बनाई है, तो बहुत ही सावधानी के साथ जाए, क्योंकि हो सकता है कि किसी की बुरी नजर आपके घंटों लग जाए। इसमें बातों का ध्यान दें। यदि आप बैंक के कर्मचारी हैं तो बैंक में आपको हर एक नीति नियमों का पालन जरूर करना होगा। शेयर मार्केट या सट्टा मार्केट में पैसा लगाने वाले लोगों का यह शो में काफी ज्यादा बढ़िया साबित हो सकता है। इस दौरान के द्वारा किया गया धन का निवेश आपको लाभ ही लाभ दिला का। प्यारे दोस्तों, आप सभी को जानकारी के लिए बता दें कि इस समय आप यदि सरकारी नौकरी भी करते हैं तो सभी नीति नियमों का पालन जरूर करें, क्योंकि इस दौरान आपके पद में उन्नति हो सकती है।
जी हां प्यारे दोस्तों, जिसके चलते वेतन में भी वृद्धि होगी, इसलिए जाने अनजाने में कोई ऐसा कार्य ना करें जो बाद में आपको तनाव दे या फिर आपकी पदोन्नति में बाधा बने। स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो आपका स्वास्थ्य कुछ खराब हो सकता है, इसलिए आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा, लापरवाही दिखाने से बचना होगा। प्यारे दोस्तों, इस समय यदि आपको लंबे समय से कोई भी समस्या परेशान की है तो इस दौरान बढ़ सकती है, इसलिए अच्छे डॉक्टर को दिखाएं तो आपको बेहतर परिणाम मिले हैं। आपके घर पर अचानक किसी अतिथियों का आगमन का सूचना मिल सकता है। प्यारे दोस्तों, शिक्षा के कार्यों में आ रही अड़चनें दूर होंगी, आपको सफलता की प्राप्ति होगी। प्यारे दोस्तों के जीवन में उन्नति पाने के लिए बहुत अधिक मेहनत करना होगा और आप अपने प्यारे दोस्तों के गलत संगति से भी दूर हैं, तब आपको सफलता जरूर मिलेगी। ऐसे दोस्त बनाएं जिनका रुचि पढ़ाई लिखाई में हो। प्यारे दोस्तों, या जो मैं है, आपके ऊपर कोई नई जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं। जी हां, दोस्त हैं, जिम्मेदारियों को और बहुत ही खुशी खुशी निभाएंगे। प्यारे दोस्तों, या जो समय है वे आपके लिए अच्छा रहेगा। वहीं दंपतियों की बात करें, संपत्तियों का भी यह समय खुशनुमा रहेगा। किसी बात को लेकर काफी ज्यादा खुश नजर आएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, और आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने से नहीं जा सकते हैं और आप उन्हें कहीं शॉपिंग मॉल में भी ले जा सकते हैं, जहां पर आपके जीवन साथी के द्वारा अधिक धन खर्च हो सकते हैं। आप दोनों के बीच रोमेश बना रहेगा। यदि किसी बात को लेकर तनाव चल रहा है तो वह तनाव समाप्त होगा। प्यारे दोस्तों, आप अपने जीवन साथी के साथ खूब मौज मस्ती करते हुए भी नजर आएंगे। आप दोनों के बीच एक बढ़िया तालमेल नजर आएगा। प्यारे दोस्तों, बस के द्वारा किया गया क्रोध थोड़ा सा के मैरिड लाइफ में समस्या ला सकता है, लेकिन फिर भी आप उन्हें संभाल लेंगे। वहीं प्रेम जीवन के दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह समय आपके लिए उत्तम रूप से फलदायक रहेगा, क्योंकि इस समय आपके द्वारा सोचा गया हर एक चीज आप अपनी लव लाइफ में कर पाएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, और जो लोग भेंट मुलाकात की योजना बना रखे हैं उनके योजना तो सफल होगी, लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखनी होगी, यदि आपका प्रेम संबंध घर वालों के सामने नहीं है तो वह बातें खुल सकती हैं और उस जगह का भी या कुछ से जांच पड़ताल करना होगा जहां पर जा रहे हैं। जो लव पार्टनर लॉन्ग ड्राइव पर जाने की सोच विचार किए हैं तो उन लोगों को बता दें कि दिखावे न्याय के वाहन का उपयोग तो बिल्कुल ना करें, क्योंकि हो सकता है कोई दुर्घटना को अपनी चपेट में ले ले। आपका इस दौरान आपकी पार्टनर के ऊपर कुछ अधिक धन खर्च हो सकता है। प्यारे दोस्तों, या जो समय है, आपकी लव पार्टनर से आपका मन बहुत ही खुश रहेगा। आपके रहवासी आपको लव पार्टनर भी आपकी तरह मार्केटिंग और विज्ञापन से जुड़े हुए लोगों को मेहनत अधिक करनी पड़ सकती है, जिसका उन्हें फल भी अच्छा मिलेगा। व्यापारी वर्ग कर्मचारी पर बेवजह का रब ना दिखाएं, क्योंकि यदि वह क्रोधित हो गए तो वह काम छोड़कर भी जा सकते हैं। करीबी मित्र के साथ कुछ नोकझोंक होने की स्थिति बन सकती है। विवाद की जड़ को हवा देने से बचे, अन्यथा बात बढ़ सकती है। जीवन साथी के साथ यदि कई दिनों से मनमुटाव चल रहा है तो उसे अब खत्म करें, क्योंकि रिश्ता कमजोर हो गया तो उसे टूटने में देर नहीं लगेगी। सेहत की बात करें तो फेफड़े से संबंधित दिक्कत बढ़ सकती है, जैसे इंफेक्शन होना या फेफड़ों में पानी भरना आदि। डॉट ऑफिस में अधिकारी वर्ग यदि कर्मचारियों से योग्य का लेना चाहते हैं तो अपने व्यवहार को नरम बनाए रखने में ही भलाई है। व्यापारियों को जनसंपर्क बढ़ाने के लिए लोगों से कम्युनिकेशन बनाए रखना है। बड़े ग्राहकों से बातचीत करते रहे। विद्यार्थी पढ़ाई के अलावा इधर-उधर की बातों में भटक सकते हैं, जो कि करियर के लिहाज से बिल्कुल भी सही नहीं है। संतान चाहे कितनी बड़ी हो जाए पर वह आपके लिए छोटी है, इसलिए उनकी हरकतों पर एक नजर बनाए रखें। हेल्थ में आज छोटे बच्चों का स्वास्थ्य अचानक बिगड़ सकता है, इसलिए उनकी छोटी समस्या पर भी डॉक्टर से ही संपर्क करें। ऑफिशियल कामों की जिम्मेदारी केवल आप पर होने की वजह से मन कुछ उदास हो सकता है। ऐसे में आपको बातों को दूसरे पहलू से सोचने पर जोर देना चाहिए। ग्रहों की स्थिति को देखते हुए व्यापारी वर्ग के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। बहुत ज्यादा तो नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत लाभ होगा। युवा वर्ग इष्ट की आराधना से दिन की शुरुआत करें। ईश्वर की कृपा से आपके काम बनेंगे। जो लोग टीम लीडर है वह अपनी टीम को अच्छी सलाह और मार्गदर्शन दे सकेंगे। बिजनेस में मनचाही सफलता प्राप्ति के लिए धैर्य बनाए रखें। पार्टनर के साथ भविष्य की योजनाएं बनानी होगी। युवा वर्ग को मन में अहंकार की भावना नहीं लाने की सलाह दी जाती है, क्योंकि अत्यधिक अहंकार पुण्य का क्षीण कर सकता है। जीवन साथी के साथ कुछ वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। यदि आप रहेंगे तो मतभेद भी खत्म हो जाएंगे। सेहत में दिन अच्छा दिन बीतेगा। दिनचर्या नियमित रखें और कोशिश करें कि सुबह जल्द बिस्तर छोड़ डिच दें। सरकारी नौकरी करने वाले लोगों को शासन की तरफ से कुछ नकारात्मक सूचना प्राप्त हो सकती है। ग्रहों की स्थिति को देखते हुए व्यापारी वर्ग स्टॉक को लेकर सतर्कता बरते, नुकसान होने की आशंका है। युवा जीवन को सकारात्मकता की ओर ले जाते हुए डेली रूटीन में कुछ बदलाव करें। मुश्किल समय में परिवार व मित्रों को अनदेखा न करें। एक दूसरे का साथ दें, क्योंकि सभी संबंध आपके लिए अति महत्वपूर्ण है।
रिश्तों को बेहतर बनाए रखने के लिए अपनी राय किसी पर ना थोपे। जीवन से जुड़ी तमाम बड़ी समस्याओं का समाधान आपको माह के मध्य में निकलता हुआ नजर आएगा। इस दौरान किसी वरिष्ठ व्यक्ति की सलाह से आप अपनी तमाम परेशानियों का हल खोजने में कामयाब हो जाएंगे। यह समय राजनीतिज्ञ और उच्च प्रतिष्ठित लोगों के साथ संपर्क बढ़ेगा। परिवार के किसी प्रिय सदस्य से शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। आपसी प्रेम और विश्वास बढ़ेगा। किसी महत्वपूर्ण कार्य के बन जाने से खुशी प्राप्त होगी। विद्यार्थी वर्ग को बहुप्रतीक्षित शुभ समाचार मिलेगा। प्रेम संबंध के लिए उत्तरार्ध का समय गुड लक लिए हुए हैं। इस दौरान सिंगल लोगों की जिंदगी में मनचाहे पार्टनर का प्रवेश हो सकता है। जीवन के चुनौती भरे समय में जीवन साथी परछाई की तरह आपके साथ खड़ा रहेगा। जो लोग अपने लव पार्टनर से बहुत ही दूर रहते हैं या फिर यूं कहें दूसरे शहर में रहते हैं और उनका यदि मुलाकात की योजना है तो यह योजना सफल होगी, लेकिन जिस जगह पर जाएं से जगह का अच्छे तरीके से जानकारी हासिल कर ले। प्यारे दोस्तों, जो लोग शारीरिक संबंध बनाने की सोच रहे हैं उन लोगों को सबसे पहले यह सोचा होगा कि उनके वजह से किसी को भी तकलीफ ना हो आने वाले समय में, क्योंकि प्यारे दोस्तों, धोखा दुख दर्द देने वाले व्यक्तियों को किसी के हाथों वही तकलीफ मिलती है। प्यारे दोस्तों, आप अपने लव पार्टनर से अचानक किसी शादी समारोह में मिल सकते हैं। एक दूसरे को देखने का मौका मिलेगा। जो लोग अपने प्रेम संबंध की बातें घर वालों को बताना चाहते हैं, उन्हें अपने घर वालों के बारे में भी उनके व्यवहार को, उनके इच्छाओं को देखते हुए अपनी बातें रखनी चाहिए, नहीं तो इससे आप किसी बड़े परेशानी में आ सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यदि आपके लव पार्टनर का जन्मदिन है तो आप उनके लिए कुछ खास करने की कोशिश कर सकते हैं। आप उन्हें कुछ अच्छा उपहार दे सकते हैं। प्यारे दोस्तों, जल्द ही नया साल आने वाला है, उनमें भी आपकी यदि कोई खास योजना है तो सफल होगी। प्यारे दोस्तों, यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो वह बातें अब आप बता दें, अन्यथा देर हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, जो लोग स्कूली छात्र हैं उनका मन पढ़ाई में काम, अन्य गतिविधियों में ज्यादा लगेगा और इस दौरान आप किसी व्यक्ति की तरफ आकर्षित होते हुए खुद को पाएंगे। कुछ लोगों का नया प्रेम संबंध बनने वाला है जिसके लिए आप काफी ज्यादा उत्साहित नजर आएंगे। प्यारे दोस्तों, जिनका लव लाइफ लंबे समय से चल रहा है तो उनके रिश्तों में कुछ वाद विवाद की स्थिति भी बन सकती है, इसलिए ऐसी कोई बातें ना करें जिससे आप दोनों के बीच दूरियां आए। किसी भी चीज को करने से पहले उसके बारे में सोच विचार करें। यदि आप प्रेम विवाह करने जा रहे हैं, खास तौर की इन मामलों में वही दाम्पत्य जीवन में जी रहे हैं लोगों का भी यह समय काफी रोमांटिक रहने वाला है।
प्यारे दोस्तों, आपका व्यवहार को देखते हुए आपका जीवन साथी आपकी तरफ आकर्षित होगा, आप पर अपना प्रेम निछावर करेगा, जिसके लिए आप बहुत ही खुश खुश रहेंगे। प्यारे दोस्तों, सब मिलाकर देखा जाए तो आपका यह समय काफी बेहतरीन साबित होगा। प्यारे दोस्तों, इस समय आप अपनी वाणी और व्यवहार में आपको बहुत ही निरंतर बनाकर रखने की आवश्यकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, इस दौरान क्योंकि आपका प्रभाव चारों तरफ फैलेगा, आपके नाम के चर्चे होने वाले हैं, इसलिए इस बात का ध्यान दें, आप इस दौरान बहुत ही बेहतरीन चीज करने वाले हैं। बहुत ही खास चीजें आप आपके सामने आएंगी। जी जी हां प्यारे दोस्तों, और आपको बता दें कि इस समय में जो लोग हमेशा दूसरों की बुराई करते रहते हैं उनसे जरा बचकर रहना होगा, क्योंकि जब वे दूसरों की बुराई कर सकते हैं आपसे तो आपकी भी बातें कहीं और कर सकते हैं। यह बातें आप अपने जीवन में बना लें। वैसे भी इस दुनिया में कोई किसी का सगा नहीं है। यह बात भले ही आपको बुरी लग रही होगी, लेकिन यदि आप गहराइयों से सोचेंगे तो आपको कोई सत्य लगेगा। प्यारे दोस्तों, इस समय में यदि आप कोई बड़ा काम शुरू करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, या फिर आप पार्टनरशिप में व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, तो आपके लिए यह समय जो है वे काफी ज्यादा लाभदायक साबित होगा। इनमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी, लेकिन अपने सूझबूझ के साथ किसी कार्य को करें, बढ़िया और भी ज्यादा रहेगा। परिवार, भाई या बहन से किसी बात पर वाद विवाद होने की आशंका नजर आ रही है, इसलिए किसी भी मुद्दे को सुलझाने के लिए विवाद के बजाय बातचीत का सा सहारा ले, और आपको यदि थोड़ा झुकना पड़े तो झुक जाए तो आप लिए बेहद दरो होगा। फिर भी यदि ऐसी परिस्थिति आती है तो आप इनमें वे के जगह आग शांत रहा है, या फिर इन बातों को भी नजरअंदाज करें। इस समय में पैसा खर्च आपका बढ़ने वाला है। नौकरी में भी प्रमोशन मिलने के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है। आप किसी से धन उधार लेने से बचे। शेयर मार्केट से जुड़े लोगों को अच्छा लाभ मिलेगा। आपको कोई आंखों से संबंधित समस्या हो सकती है। आपको अपनी किसी पुरानी गलती के लिए पछतावा होगा। अपनी इनकम के सोर्स पर आप पूरा ध्यान देंगे। आप अपने पैसे को खर्च करते समय अपनी जेब का पूरा ख्याल रखें, नहीं तो भविष्य में आपको किसी से पैसा उधार लेना पड़ सकता है। व्यावसायिक दृष्टिकोण से यह समय अत्यंत ही शुभ साबित होगा। जो लोग माली है यानी कि फूल का कारोबार करते हैं, और जो लोग दिया बनाते हैं, पूजा पाठ का सामान बेचते हैं, और जो लोग उद्योगपति हैं, यूं कहे तो जो लोग कपड़े का व्यापार करते हैं, लोगों के लिए यह समय काफी ज्यादा बढ़िया रहेगा। उनके ग्राहकों की संख्या में वृद्धि होगी। फल फूल वाले लोगों का भी दौरान ठाठ रहने वाला है। इस दौरान काफी अच्छा आप अपने बिजनेस में मुनाफा कमाने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, इस समय में यदि आप शेयर बाजार, सट्टा आदि में पैसा लगाना चाहते हैं तो थोड़ा इंतजार करने, क्योंकि यह समय आपको लाभ तो देगा लेकिन हानि भी हो सकते हैं, तो इस बात का ध्यान दें। कल से आपकी जान इच्छाएं पूरी होने वाली है और उसके बारे में हम आपको विस्तार से भी जानकारी देंगे कि कौन-कौन सी इच्छाएं पूरी होगी। उससे पहले दिया भाभी तक वीडियो को लाइक नहीं की है तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, हम बात करेंगे माता भद्रकाली के आशीर्वाद से अगले 24 घंटों में होने वाले विशेष घटनाक्रम के बारे में। माता भद्रकाली के अद्वितीय आशीर्वाद से आप चार प्रमुख इच्छाओं को पूरी होते हुए देखेंगे। यह समय आपका होगा और आपके जीवन की दिशा पूरी तरह से बदलने वाली है। सबसे पहले उन लोगों के लिए एक खास संदेश है जो अब तक विवाह के लिए चिंतित थे और मनचाहे जीवन साथी की तलाश में थे। माता भद्रकाली की कृपा से अब आपकी वह चिंता समाप्त होने वाली है। जिनके विवाह नहीं हो रहे थे वे अब उनके जीवन में एक स्थायी साथी के आगमन को महसूस करेंगे। माता की कृपा से आपके मनचाहे जीवन साथी की प्राप्ति होगी। माता भद्रकाली ने आपकी सच्ची भक्ति और आपके धैर्य को देखा है। जिस व्यक्ति की आप वर्षों से प्रतीक्षा कर रहे थे वह आपके जीवन में प्रवेश करेगा और आपके साथ एक गहरा संबंध बनेगा। इस समय आपको अपनी भक्ति को मजबूत बनाए रखना है और माता की कृपा का आभार प्रकट करना है। दूसरा आशीर्वाद उन लोगों के लिए है जो नौकरी की समस्या से परेशान थे। पिछले कुछ समय से आप कठिनाइयों का सामना कर रहे थे, लेकिन माता भद्रकाली के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में समृद्धि का प्रवेश होगा। जिन लोगों का कामकाज अटक गया था या नौकरी के मामले में संघर्ष हो रहा था, उन्हें अब शुभ समाचार मिलने वाला है। माता भद्रकाली के आशीर्वाद से आपको एक अच्छी नौकरी मिलने की प्रबल संभावना है। पैसा आपके जीवन में तेजी से प्रवाहित होगा और आपकी आर्थिक स्थिति में बड़ा सुधार होगा। इस समय आपको माता के चरणों में ध्यान लगाना चाहिए और मन में यह विश्वास रखना चाहिए कि जो हो रहा है वह सब माता की मर्जी से हो रहा है। तीसरी बात उन लोगों के लिए है जो दुश्मनों से बहुत परेशान थे। आपके शत्रु पिछले कुछ समय से आपको नकारात्मक रूप से प्रभावित कर रहे थे, लेकिन अब माता भद्रकाली के आशीर्वाद से आपके दुश्मनों का प्रभाव समाप्त हो जाएगा। माता के आशीर्वाद से आप सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियों से मुक्त होंगे।
जो लोग आप पर अत्याचार कर रहे थे उनकी बुरी नियति का अंत होने वाला है। माता भद्रकाली अपने भक्तों की रक्षा के लिए प्रसिद्ध हैं और उनके आशीर्वाद से अब कोई भी आपका नुकसान नहीं कर पाएगा। यह समय है जब आप अपनी शक्ति और आत्मविश्वास को पुनः प्राप्त करेंगे और शत्रुओं से मुक्त जीवन जी सकेंगे। चौथी और अंतिम बात उन लोगों के लिए है जिन्होंने अब तक अपने जीवन में खुशियों का मुंह नहीं देखा था। माता भद्रकाली का आशीर्वाद अब आपके जीवन को खुशियों से भर देगा। सफलता के द्वार आपके लिए खुलेंगे और आपका जीवन उन उपलब्धियों से भर जाएगा जिनका आप सपना देखा करते थे। माता का आशीर्वाद आपके जीवन में सकारात्मकता और सफलता लेकर आएगा और आपको वह सब कुछ मिलेगा जिसकी आपने कल्पना की थी। यह समय आपकी मेहनत का फल मिलने का है और माता भद्रकाली ने आपकी मेहनत और संघर्ष को स्वीकार कर लिया है। आपको बस यह याद रखना है कि माता भद्रकाली का आशीर्वाद आपके साथ है और आप इन सभी चार क्षेत्रों में परिवर्तन को महसूस करेंगे। आप इन 24 घंटों में अपनी मनोकामनाओं को पूरी होते देखेंगे। माता की कृपा से आपका जीवन नई ऊंचाइयों पर पहुंचेगा और आपके चारों ओर केवल खुशहाली और सकारात्मकता का माहौल रहेगा। इस अद्वितीय समय में माता भद्रकाली की पूजा करें, उनके चरणों में अपना समर्पण व्यक्त करें और उनके आशीर्वाद का अनुभव करें। उनके आशीर्वाद से आपका जीवन सरल, सुंदर और सुखमय बन जाएगा। अब आपको आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि माता का हाथ आपके सिर पर है। जय माता भद्रकाली।